अगर सिफारिश वालों को ही नोकरी देनी होती है तो ये दफ्तर वाले हमें इंटर्व्यू के लिए क्यों बुलाते हैं भारत डिगरी हाथ में लिए यूचुप खड़े रहने से कुछ नहीं होगा इंटर्व्यू यूँ हैंड्स अप का लो तुम है में Master of Arts from Delhi University मैं कहता हूं माल निकालो माल मुर्ण माल लजे लडह बुचर झाल मुझे रुपया चाहिए, मेरी माँ बहुत बीमार है तुम्हे रुपया मिलेगा, पर पहले मेरी शर्ट तो मानो आओ, आओ मेरी चाहन पुपकाटा ढाओ आओ आप से कहा गया है कि ये जमीन खाली कर दें और अपने जोपड़ यहां से हटा ले सरकार जोपड़े हटाने का तो हुकम कई बार दिया सरकार ने मगर यहां से हटा कर कहा ले जाएं ये आज तक नहीं बताया सरकार ने ये सब कुछ हम नहीं जानते ये जमीन सेट जी की है और सेट जी यहां पर अनाफा श्रम बनाना चाहते हैं हुआ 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 है भगवान मेरे भारत के दुख दूर करते उसे नौकरी दिलवादे भगवान सो जाओ माँ और भगवान को भी सोने दो तुलो रहा है बेटा आज तु बहुत बड़ी दफतर में गय था ना कल एक और बड़े दफतर में जाना है माँ तुमने राश हो गई मैंने जरी जनमपत्री एक जोटशी को दिखाई थी राहू केतू अपनी जखे प्याटल है ना वो कहता था एक तो महीने में स्टप फिक हो जाएगा माँ मेरी जनमपत्री मेरी कुंडली ये डिगरी है डिगरी और इसकी किसमत में कितने राहू है कितने केतू ये कोई जोटशी नहीं जानता किस-किस को देखिए किस-किस को रोईए आराम बड़ी चीज है मुढ़क के सोईए क्या हुआ कुछ नहीं भारत अपनी दिन कब बदलेंगे जब नौकरी मिलेगी नौकरी कब मिलेगी जब दिन बदलेंगे जाने वो दिन कब आएगा आएगा भारत सच कहती हूँ चार सार पहले जब तुम्हें एंजिनेरिंग की डिगरी मिली थी न तब से यही सपने देख रही हूँ कि तुम्हें कोई अच्छी से नौकरी मिलेगी फिर बसों के लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा अपनी भी एक कार होगी आकाश को छूता हुआ एक सुन्दर सा घर होगा रंग भी रंगी कपड़ों से अलमारियां भरी होंगी पढ़िया से बढ़िया गहने पहनूंगी और फिर हवाई जहास में बैटकर आकाश में उरेंगे ए शेख चिल्ली की चाची क्यूं मेरा सच्छा नहीं पसंद यब तुम पसंद हो तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है हाई ने मैं मर जाओ वाँ कहाँ चली तुम भी आओ ना परजात में भीग जाए मेरे कपड़े के लिए हो जाएंगे तो क्या हुआ शीतल आदे घंटे बाद एक इंट्रीव के लिए पहुचना है कौन जाने बरसों बाद इस दिगरी की किसमत खुल जाए और मुझे नौकरी मिल जाए ये हाँ आरे हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी आरे हाई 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 मजबूरी ये मौसम और ये दूरी मुझे पल-पल है चड़ पाए तिरी धाक के आदी ना पिरीवे मेरो लाखों कासा वन जाए हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी कितने सावन भी थे चितने सावन भी थे बैठी वुआस लगाए जिस सावन में मिले सजनवा वो सावन कब आए कब आए मधुर मिलन का ये सावन हाथों से निकला जाए तिरी धोटके आदी ना पिरीवे मेरो लाखों कासा वन जाए हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये भूरी प्रेम का ऐसा बंधन है जो बंध के फिर न तूटे अरे नो करता है क्या भराजा आज मिले खल छूटे खल चूटे अंबर पे है रचो सयंपर फिर भी तू घब राए तिरी धोटके आदी ना पिरीवे मेरा लाखों कासा वन जाए मुझे पलपल है तडपाए तेरी दोटकी आजी नाकरी वे मेरा राहा पासा बन जाए हाई हाई ये मजगूरी ये मौसम और ये घूरी तो हम लोगों कर दोटाए तो हम लोगों कार्शांट साथ नाम ही कटेगा ना, नाक तो नहीं कटेगी विजे भाईया, तुम्हारी कॉलेज में स्ट्राइक है, इसने तुम्हें कोई चिंता नहीं मुझे क्यों चिंता होगी 111, जबकि हमारी पढ़ाई की चिंता, हमारा पढ़ा लिखा बिकार भाई करता है करता रहे नहीं, करता था, मैं कोशिश करते करते ठक चुका हूँ अब मुझे और बंदोबस नहीं हो सकता 113, भाईया, बंदोबस नहीं हो सकता तो हम क्या करें, पढ़ाई छोड़ दो 114, पढ़ाई छोड़ दो, जब तू फीस के लिए पैसे मांगा करता था तो मैंने कभी कहा था कि कहा से लाऊं रुपया, अब मैं बिमार हूँ, दिल का रोगी हूँ, ना जाने किस घड़ी मेरी आखे बंद हो जाए, अगर मैं इनके लिए कुछ नहीं कर सकता, तो तूने भी जवाब दे दिया पिताजी, आपने मुझे गलस समझता हूँ, लेकिन तू भी समझ ले, जिस डिग्री को तू जेब में डालकर बेकार गुमता है ना, उस पर मेरे जेब की एक एक पाई लगी हुई है, ये मेरा कर्ज है तुम पर, और ये कर्ज, तुमको चुकाना है, इन तीनों को डिग्र ये दिलवाकत, डिग्री, इस डिग्री के टुकड़े करके आप इन तीनों में पांट दीचे, एक सो पंदरा, सुन लिया तुम लोगों ने, क्या कहता है तुम्हेरा बड़ा भाई, क्या गलत का है तुम चुप रहो, एक सो सोला, ये सेर, और तुम सभा सेर, एक सो सत्रा, रादा, तुम कली जाकर चंपा के होने वाले ससूर से कह दो, कि उनके हुक्म के मताबिक, हम चंपा को भीय तक नहीं पढ़ा सकेंगे, तुम पांच मिनिट लेट हो गए साहब, शीतल अभी गई, भाया, आज मैं तुम से मिलने आयो, मुझ से मिलने आयो, पहली और आखरी अबर, एक दूरूरी काम से. काम? मुझ से? क्या काम है? किसे से कोगे तो नहीं? नहीं. शीतल से भी नहीं ना? हर्गेस नहीं भाया, मुझे कुछ रुपया चाहिए ओ, रुपया चाहिए? आज और भी अभी तो नहीं है, भारत है, लेकिन एक काम करू तुम अपने घर जाओ, मैं भी आता हूँ जाओ, लेकिन कितने रुपय चाहिए? भाया कम से कम तीन सो रुपया तीन, रुपया? तीन सो रुपय? हाँ मिल जाए भारत भारत, ये लो तीन सो रुपय थेंक यू वकवास बंद शीतल को तो नहीं बताया न? नहीं, तुम भी अपनी भावी को नहीं बताना क्यों? हमने आपसे ये थोड़ी पूझा शीतल को क्यों नहीं बताना? समझ गया थेंक यू बकवास बंद है जब बंद अच्छा हुआ मेरा कॉलेज बंद है वरना तीन सो की जगहे पांच सो का बंदोबस करना पाए अरे भारत ये क्या कॉलेज है वेजय का जो आए दिन बंद रहता है आजकल लड़कों को स्कूल कॉलेज की कोई हमारे जमाने में स्कूल कॉलेज को मंदिर माना जाता था तब पढ़ने माला ये जानता था कि इधर पढ़ाई खतम और उधर नौकरी पकी लेकन आज का स्टूडेंट अंधेरे में है वो नहीं जानता कि बड़ी से बड़ी टिगरी पाने के बाद कि उसे नौकरी मिलेगी या नि पिछले साल की बाद याद है पिता जी जब मेरे एक दोस्त ने बर्सों की तपस्या के बाद अपना इम्तिहान पास किया और जब वो टिगरी लेने के लिए सजधच कर काउन पहन कर हॉल में गया तो टिगरी मिलते ही उसे भार के भेग दिया कितना जल चुका होगा वो तो उसका क्या गया नुकसान उसके माबाप या भाईयों का हुआ होगा जिन्होंने अपना पेट काट काट कर उसकी फीज भरी होगा माबाप ने तो उसकी पढ़ाई में बीस-पच्चिस हजार रुपे लगा दिया होंगे लेकिन उसके तो बीस-पच्चिस साल चले गए और जवानी के बीस-पच्चिस साल की कीमत बीस-पच्चिस हजार रुपे नहीं होगा इसे क्या हो गया यह सिर्फ इसकी आवाज नहीं पिता जी अन्धकार में भटकता हुए हर नौजवान की आवाज है यह मैं मर गई, लुट गई, क्या हुआ? मेरे गेवर चोरी हो गए, गुम हो गए, खायब हो गए क्या बक्तियो आवरत का जेवर उसकी इज़त होती है अगर वही लुट गई तो मैं तुमारे साथ नहीं रह सकता अजी इज़त गई छपडवाले खुमे में मेरे गेवर चोरी हो गए, कहीं तुमारे पास नहीं है? क्या बोलती हो, नहीं नहीं मेरे पास नहीं अरे तुमारे और तुमारे साथ बच्चों की कसम मुश्य जी साथ नहीं, आठ बच्चे कितनी बार का अचा अचा आठ बच्चों की कसम मेरे पास नहीं है तुखर सीखते क्यों, पुला पुलीस लिखा और अरे चोरी करने वाले तेरा सत्याना सो तु कल का मरता है कंबता आज मरे आज मरे ऐसा मत बोल, ऐसा मत बोल, अगर वो मर गया तो तू विद्वा हो जाएगी आरे मौरक मेरे पास नहीं, मैंने बक्से सी निकालकर बैंक मेर रख दिया है वह तू नहीं समझती, टुस्वत का दर्वाजा तो खोले से खलता है ये लो पाँच हजार, कसं पूरानी दिल्ली की काम पूरा कर दोगे तो पच्चिस हजार मिलेगा काम क्या करना होगा? मुद्धत हो गई समझाते हो, तुम्हारे कॉलिज में स्ट्राइक है, कोशिश करो कि सारे कॉलिज बंद हो जाए, वाइस चांसलर का घेराव करवादो, यूनिवस्टी की बिल्डिंग को आग लगवा दो, तो कसम पुरानी दिल्ली की मज़ा आ जाएगा. खलीफा, आज का स्टूडन को चावी से चलने वाला खिलोना नहीं. आज के स्टूडन को किसी भी नाजाएस काम पर राजी करना नामंकिन है. कोशिश करना इंसान का फर्ज है. मैं नहीं जानता फर्ज क्या है. मुझे तो रुपया चाहिए. इसलिए के तुमारी घर में भूख है. और पुरानी दिल्ली की मेरे घर में भी भूख है. ये रुपया दिया किसने आपको? उसके घर में भी भूख है. मगर इस गंगा की गंगोत्री कहीं तो है. ये रुपया देने वाला आदमी कहीं तो होगा जिसका गर माल से बढ़ा हुआ है? पुरानी के साथ साथ नहीं दिल्ली की खसम वह कौन सा मुल्क है? मैं नहीं जानता. टेकट माई बॉई. इस ये बैस्ट ओवाट. आयाथ? रिजये, ये इंडिया गेट है ना? बर्सों से तो देख रहे हैं आप. आज कुछ बदला बदला सा दिख रहा है. पहले यहां कुछ भी नहीं था और अब ये बंदूक और टोपी. भया आब इसे अन्नोन सोल्जर कहते हैं. कुम नाम सिपाही? मैं समझा नहीं. भया ये जो तुन लोगों की याद में जलती है, जो देश की रक्षा करते करते शहीद हो गये. और तुन रुपए के लिए शहीद हो गये. भया! भया मैं उस देश के बारे में कैसे सोचू जो आ मेरे भाई को रॉकरी तक नहीं दे सकता? जेब से रुपया निकालो. मैं कहता हूँ निकालो रुपया. भया, इन रुपवों से हमारी बहुत सी जरूरत है पूरी हो सकती है. पॉलिज बंद करवाके, वाईस चांसलर का घहराओ करके, उनिवस्टी की बिल्डिंग को आप में रागा. थिकार है तुम जैसे भाईब. विजे, भूप से मर जाओ, कोई गम नहीं. लेकन जीओ, उस देश का अच्छा शहरी बन कर जीओ. उस दिन के बाद विजे घर छोड़ कर चला गया. एक खत छोड़ गया मेरे नाम, लिखा था. भाईया, अगर जिन्दगी में आपको शकल दिखाने के लाइक बना तो लौटाओंगा. नहीं तो समझ लीजिएगा, किया आपका भटका हुआ भाई अंधकार में खो गया. माही ने भीट गए, ना वो आया और ना ही उसकी ख़बर. पिताजी की हालत भीकड़ने लगी. और मा, मा रो रोकर ठक गई. दिन रात भागवान से उसकी वापसी की प्रातना करती रहती. और मैं किसी को कुछ नहीं बता सकता था, कि विजय घर से क्यों चला गया, क्यों चला गया. चार साल हो गये, मेरी हर जनम दिन पर यही कह देते हूं कि जनम दिन मुबारक. कभी कोई प्रेजन्ट नहीं दिया, तोफा नहीं दिया. हरी ओम, हरी ओम, शीतल, हर साल यही सोचता हूं कि नौकरी मिलेगी, तो तुम्हें तुम्हें अगले जनम दिन पर अगर हीरे की अंगूठी ना दे सका, तो कम से कम सोने की जरूर दूँगा, मगर अपनी किसमत ही कुछ ऐसी है, यह नौकरी नहीं मिली, बहुत कुछ मिल गया तो टेलिविजन पर गाने का प्रोग्राम मिल गया, या कोई छोटी मोटी टुईशन मिल गई, खाजाने दो हाथ लाओ, जनम दिन का तोफा यह स्टेनलेस टील की अंगूठी पसंद है, तोफा पसंद नहीं? जब तुम पसंद हो, तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है, आय मर्जामा, शेहितल, अंतियो, भगवान की तस्वीर वाली अंगूठी क्यों लाया हूँ? क्यों? हमारे इस रिष्टे का किसी को तो साक्षी होना चाहिए, और फिर भगवान से वढ़के साक्षी और कौन होगा? आओ, गोपैलो, जब भी मेरा टेलिवीजन पे गाने का प्रोग्राम होता है, साला तु आधमकता है, तुम्हारे प्रोग्राम इंचाज सकंदर खन्ना से तुम्हारे प्रोग्राम के बारे में पता लगा लेता हूँ, और फिर आधमकता हूँ, और फिर गाना गाके जो तुम पैसे कमाते हो, उसमें सेजार पांच-दस रुपए मुझे भी मिल जाते हैं और अपनी कड़की दो दिन के लिए दूर रहती है ओए कड़के हाँ बाई पहले लड़का था अब कड़का इस दिन्दगी में ना नोकरी मिली ना छोकरी मुझे मिल गई क्या छोकरी नहीं नोकरी भारत कैसे मैं मोहन एं कंपनी के मालिक मिस्टर मोहन की परसिनल सेकरट्री कंखर पूरे साड़े साथ सो रुपए देख आपनी संगूठी का कमाल हाँ भारत हाँ सच मुचे संगूठी ने कमाल कर दिया हमारी सारी जिंदगी बदल दी शीतल हाँ आज ऐसा गीज काएंगे के दुनिया यादरके गी बाड़ मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा मैंनों पूलोगी चलो जग को भूले चलो जग को भूले खयानों में जूले बहारों मिल्डों ने सितारों को छुबूरे ता तेरी में मान समारू तू दुलहन बन जा मांग से जो दुलहन का रिष्टा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी हुआ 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 है समय की धारा में मर नहें जानी है जो भड़ी जी लेंगे जो भड़ी जी लेंगे मर भड़ी रहे जानी है मैं बन जाओं तास आखरी तो जीवन बन जाओं जीवन से सासो का रिष्टा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी जा भूलूगा जा भूलूगी मैं जाओं रएंग जाओं रहाँ जाओं ना भूलूगी मैं रिष्टा मैं अा भूलूग बरसता सावन हो महतता आमन हो कभी दिल दूला कभी दिल दूला गगल बनकर धूले चलो राहे मोड़े कहित लुप जाना है नजर नहीं आना है कहीं पे बस जाएंगे ये दिन कट जाएंगे अरे क्या बात चली बदेखा रात ढली ये बाते चलती रहे ये राते घलती रहे मैं मन को मंदिर कर डालू ठूपू जनबन का मंदिर से पूजा खा रिष्टा मैं ना भुरूँगी इन रसमों को इन कसमों को इन दिश्टे नातों को मैं ना भुरूँगा मैं ना भुरूँगी में ना भूनूंगा, में ना भूनूंगी मोहन सहाब, आज अगर आप एक सो रुपय कमाते हैं, तो मुश्किल से आपके हिस्से में तीन या चार रुपय आते हैं, बाकी सब तो टेक्स में चला जाता है लेकिन टेक्स में भरा हुआ रुपया कहीं किसी काम तो आता होगा, क्यों? किसी भले आत्मी ने कहा है, यह मत सोचो कि देश तुमें क्या देता है, सोचो यह कि तुम देश को क्या दे सकते हो और जब तक हम सब यह नहीं सोचते हमारा कुछ नहीं हो सकता आप जा सकते हैं मिर्शीतल ये सर्व पांच बच चुके हैं आप खाच जा सकते हैं थैंक यू सर्व मिर्शीतल ये सर्व दस बारा दिन उस देख रहा हूं कि तुम्हारे बास सिर्फ दो जोडे कपड़े सर्व मैं कंपणी का स्टाफ क्या खाता है क्या बहनता है इससे कंपणी पर असर परता है इसलिए मैं चाहूंगा कि कंपणी अकाउंट पर तुम कुछ नए कपड़े खरीद दो सामें खुद अपने मिर्शीतल छोड़ी छोड़ी बातों पर पहस करना मनासिप नहीं गुद नाइट भावी तेखोई रंग दिरंगे कपड़े सारी तनक्वा इंधी कपड़ों में बरबाद कर दी भावी ये कपड़े कंपणी से ने ले है क्या? हाँ, ये सब मोहन सहाब का तूफा है अरे बाव, ये मोहन बावो तो कोई बाग पर हत्मता ही लगते है भावी, वो कितनी अच्छी है इसका अंदाज़द कोई और नहीं लगा सकता शीतल ये सरानत ये सरानत भावी के साथ, ये लालपूल अच्छा लगेगा थैंक्यू, थैंक्यू साथ भारत मेरे बालों में फूल देखते हूं हाँ कैसे लगते हैं? फूल तो डाली पे जायदा अच्छे लगते हैं भारत तुमें बहुत रुखा पनाता जा रहा है हाँ कभी-कभी सूचती हूं काश तुम मोहन बाबू होते तो क्या हो जाता? तुमेरे सारे सपने पूरे हो जाते जिंदकी बस्यों की लाइनों में लगकर पीछे ना रह जाते अगर तुम मोहन बाबू होते तो जिन्दगी बड़ी बड़ी कारों में वक से तेज भागते हैं ए तो इंसान तेज भागते हैं ना उन्हें ठोक कर लगती है फिर वो गिर जाते हैं फिर वोई बात आयर जाने तो बताओ कल कौन सा दिन है कल? मंगल बात सिर्फ मंगल और क्या? बूल गई? कल मेरा जनम दिन है और यह भी याद है कि आज से चार साल पहले हमारी पहली मुलाकात टीवी स्टेशन के पास वाली सेंसिन में हुई थी और यह भी याद है कि हम हर साल उसी वक्त पे उसी जगे पे उसी डेट को मिलते हैं यह? हम और कल पांच बजे फिर में लेंगी कल पांच बजे तक तो तुम्हे महन साप के साथ रहना है मैं कल छार बजे चुटि ले लूँगी पूरे छार बजे साह चार बज गए और मैं जानता हूँ, चार बज है, चाय का वक्त हो गया है जाए और चाय मंगवाएं यही कहना चाहते हूं लेकिन स्था मुझे आज काम इतना पिसी था यह पूली कि लाल साडी के साथ आज यह लाल पूल जादा यह अचा लग रहा है यह लग प्रड़ी तेंक यू साथ परशब यार बहुत देर हो गई पांच बाइस से बैटे है और आठ बजने को आए शीतल भी ते किनी आई शीतल नोकरी वाली और यह बिलकुल बेका और फिर प्राइवर्ट सेक्टरी को तो माली का साया बनका रहना पड़ता है भारत शीतल आती रहेगी तुम मेरे साथ चलो कहीं किसमत हमारी रह देख रही है मैं जब भी आपको टीवी पे देखती हूँ आपका गाना सुनती हूँ बस पागल से हो जाती हूँ फिर गोपाल से पता चला कि इतने बड़े कलाकार को एक नौकरी की जरुवत है मैंने कहा करोड़पती सेटने की राम मेरी मुठ्छे में है एक इशारी की जरुवत है कि बस नौकरी पकी क्या लेंगे आप जी सोड़े के साथ या पानी के साथ जी थैंक्स मेरा दोस इन बातों में बिलकुल पंडित है पंडित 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 जी पहले मेरा जीवन भी एक जोगन की तरह था बच्पन में मा गंगा जल पिलाय करती थी लेकिन अब अब जिन्दगी को जरुरतों ने इसकदर निचोट लिया है कि सुभा शुरू होती है तो शराब से और राट ठलती है तो शराब से फैर जाने दो पंडित जी आपकी नौकरी तो बिलकुल पक्की है सेट शी काम क्या करते है हम दिखावे के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन अस्प्रियत में सब कोर्मार है सेट नेकी राम सेट नेकी राम तो मुरली वाले का पुजारी है उसके सुदर्शन चकर से अपना चकर चली जाता है मलिका नेकी राम यही वो आदमी है जिनके काम के बारे में तुमने कहा था आदमी भरोसे वाले हैं मेरे पीत आज बार्शा तुम्हे मुझे भरोसा नहीं है बिलकुल भरोसे के हैं तो फिर इनके नौकरी पकी न से नेकी राम नौकरी नहीं देता हिस्सा देता है चाराने क्योंके मेरे काम में थोड़ा जोक्रम है थोड़ा खत्रा है आज इन कोरे कागजात पर दस्तर कर दो और कल से काम शुरू पंडी जी तुम से नहीं करोगे शायद मैं ऐसा वैसा काम ना कर सुकूँ से नेकी राम ना ऐसा वैसा काम खुद करता है ना किससे करवाता है वो तो मलका नेकी राम ने तुम्हारे बारे में कहा तो हमने कहा कि ठीक है खैर जी गोली मारो कोरे कागजों को अगर मलकाय नेकी राम कभी हमारी बगल में आकर मचले तो उस कुनें बैठकर कोई गीत छेड़ देना मैं बाजारी गीत नहीं जो हर कोठे पे गाया जाओं कुन नो वो तो चला किया तेंद आई बस नहीं आई आजाएगी आजाएगी तो मुझे चाहते हैं शीतल मैंने तो कर भी खाब में भी नहीं सोचा था कि इतनी जरूरी बात का इतनी जल्दी फैसला हो जाएगा यह तो जट मंगनी पग्वया वाली बात हो गई शीतल चलो घर जाकर यह खुश्कावरी मां को सुनाए लगता है बस आई मुझे लगता है बस कही कर नानी की सोबर माफी मांग चुकी मगर एक तुम हो की कुछ बोलती ही नहीं अच्छा बाबा मत बोलो मैं ही बोलती हूँ इसलिए कि मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश हूँ फूचो क्यों कोई चट मंगनी पट्प्यावाली बात हो गई बिल्कुल कर बात बनी आज अमेरिका जाने का पक्ता हो गया है ना खुश खबरी शीतल तुम्हे रहने के लिए एक बड़ा सा घर चाहिए ना आसमान को चूता हुआ शीतल एक कंपनी बहुत बड़ी बिल्डिंग बना रही है मुझे वहाँ नौकरी मिल गई है नौकरी? हाँ नौकरी जब वह बिल्डिंग बन जाए ना तो वह उन साब से कहना उसे खरीद दे तो तुमने कल ना आने के लिए माफ नहीं किया इतना बड़ा दफतर उतने बड़े काम मुझे याद आगया मुझे भी बड़े काम करने है पासपोर्ट ओफिस जाना है पासपोर्ट? हाँ इधर पासपोर्ट बना? उधर हवाई जहाँ जुडा शीतल मोहन बाबू के साथ था मैरिका चली गई और मुझे लगने लगा ऐसे थीरे थीरे वह मेरी जिंदगी से दूर होती जा रही तुलसी, तुम्हें दिखाई नहीं देता? अरे बाबू, सुना है अंधों के आश्रों में भी काम करके खाना पड़ता है मैं तो कसम से मैं कह देती कि मैं अंधी हूँ, मुझे कुछ नहीं दिखा देता, सुर्दास नहीं इन कपड़ों का क्या होगा जिन्हें गंदा कर दिया उतर दो, दो दूँगी सोच समझ के बात क्या कर? अरे बाबू, अगर सोचने लगोंगी तो काम कौन करेगा? और काम भी करोंगी तो मुफ्त में मस्तुरी कौन देगा? वहाद सोचती हूँ मैं कहां बोलती हूँ बाबू और अगर भूले भटके बोल भी लेती हूँ तो यही समझ कर कि तुलसी बोल ले बोल ले अभी वाक्त है नाजने बोलने पर भी कब रेशन लग चाए? बबबू, रेशन की बात से मुझे याद आया मुझे भी रेशन लाना है मैं जाओ? मैं गी हो रेश पाजी सहस्रियकाल सहस्रियकाल परणाम सिंग जब जब यह बूला आता है तुलसी उसे देखकर कुछ दर सी जाती है और फिर कोई ना कोई बहाना लगाकर उसके पीछे चली जाती है जैसा क्यों? पाजी एक अदमी की सौ-सौ कहानियात तो सौ-सौ अपसारे किस-किस की सोचोगे तो किस-किस की सुनोगे मुनिन जी आप ज़रा सिमट की बोरियों की गिंती करवा लिजेगा ए तुलसी तुम्हें दिखाई नहीं देता? बाबु दिखता तो है मगर क्या करूँ मेरी मित्ती जब गिरती है तो आप क्यू पर ही गिरती है इसके पहले जो बाबु था ना उसको पर कभी नहीं गिरी तुलसी तुझे कुछ राशनवाशन लाना होगा हां? अरे वा, क्या बाबु हो मैंने मांगी ने यार तुमने छुट्टी दे दी बस बाबु मैं गे ही आर आई ले पकड अले मुन्ना, क्या हुआ मेरे बेटे को? बस बस बाबा, आज पीसे बुखार नहीं चड़ा फिर को रो रहा है कुछ समझ में नहीं आता बेटी बस बस, नहीं लोते, नहीं लोते कुलसी हां? बाब कौन है? किसका, मेरा? नहीं, उस बच्चे का मैं जानती थी बाबू, कल तुम मेरा पीछा कर रहे थे मेरी बात का जवाब नहीं दिया किस बात का? बाप कौन है? ये पूछने की हिम्मत तो मेरे बापने भी नहीं की बाप इसलिए नहीं पूछता कि वो बाप है तुमने ठीक कहा बाबू कौन बाप अपनी बेडी सुस के बाप का हिसाब पुछता है पर बाबू, तुमी पहले आदमी हो जिसने पूछने का कश्च तो क्या है? तो बताओ बाबू, तुलसी दास की रामायन में राम भी है, सिता भी है पर इस तुलसी की रामायन में ना राम है, ना सिता है स्रिफ रावनी रावन है इसलिए तो कहते हो, जा करोगे सुनकर बस इतना ही जान लो मेरे बेटे के बाप है रोटी, कप्रा और मकारा मैं, मैं समझा नहीं बाबू, वो जो बाबा आता है न वो मेरा बाप है स्राक्टरी में काम करता था एक दिन महशीन में फस कर टांग ही कट गी स्राक्टरी वालों ने बहुत खर्चा किया इलाज पर यूनियन वालों ने जी जान से मदद की और और जिस महलों में हम लोग रहते थे थे न उन्होंने भी धरस बंधाई पर कब तक कितने दिन एक दिनों महला छूटके हम लोग इस पस्ती में आगे जो कुछ थोरा बहुत पास था वो भी खतम हो गये अमरी हालत पर तरस खाकर दुकान दानने उधार देना शुरू कर दिया और बाबु जिस कागस पर अपना हिसाब था न वो भी एक दिन भर गया दुकान दानने उधार देना बंद कर दिया पास दिन से पेट में आनाज का एक दाना थक भी नहीं गया बाबा को बुखार था मैं हिम्मत हर गी जब भीक मागने के लिए इस दुकान दार के पास पहुंची लाला मुझ पर तरस खाओ पास दिन से आनाज का एक गाना नहीं गया पेट में मेरा बापू मेरा बापू से भूखाई नहीं बीमार भी है अगर उसे खाने को कुछ ना मिला तो दम तोड़ देगा लाला मैं तुम्हारी पाओ परती हूँ मुझे दो मुठ्या आनाज देदो मैं चितना जली हो से के तुम्हारा हिसाब चुका दूँगी मेरे जौंपड़े के किराय का क्या सोचा यह किसी का क्या सोचे की जिसे अपने ही तन का होश नहीं देखो देखो तार तार हो गए है कपड़े तेरा बाप बीमार है न जा खोधाम के अंदर भदले थेलिये नाज से जा आपने दर्वाचा क्यों बंद कर दिया अरी चंता को हम बोल चुके हैं कि राशन की दुकान में राशन का माल नहीं अगर जनता को यह पता लग जाए कि गोदाम में माल भरा पड़ा है तो जनता मेरी खाल उधेड़ देगी पुलसी आचा तु यहां से भर ले और वो सामने मेरी कपड़े की दुकान है अपनी पसंद का कपड़ा लेती जाए तुम शुप रहो जी, जा तुटे जाओ, भर लो जोली जितना आटा चाहिए पहले पैसा, फिर आटा लाला, मेरे पास कुछ नहीं है अरे तु तकसाल है, तकसाल करो मत, सेट दयाराम तुमको इस जोदाम का मालिक बना दे और मैं ध्वंपड़ा तेरे बाप के नाम लिजूँगा और मैं तुझे इतना कपना दे दूंगा, कपना-कपना हो जाएगी मुझे कुछ नहीं चाहिए, लाला मुझे जाने दो, मुझे कुछ नहीं चाहिए पर बस मेरी आवाज अनाज से दब की पूरानी चोली उतर गी ये दाग दरता मन पर नहा जोरा सच गया क्यों बाबू है नानो खिरा माया ना जिसमी राम ना सीथा सिर्फ रावनी रावन है तुरसी जी राम राम जै सीथा राम ए जगू इज़त के चकर में तो इज़त लोट गई थी अपनी लेकिन आज मैं चिला सकती हूँ उस दिन तुम लोगोंने नोचा था मुझे आज मैं तुम्हारा मून ऊच सकती हूँ समझे को गप्पै तुलसी तू आज बचके नहीं जा सकती अरे जा जाल लेया इसे छोड़ दो इसे आप की तारिक इस वक्त अपना बाब समझ और बाबू उन तिन रावन में से एक रावन ये है मकान वाला मैं कहता हूँ छोड़ दो इसे मैं कहता हूँ चली जाओ यहां से अगर ना गया तो तो कहता हूँ जाम प्सित परिका बाठी की **** टखा की इस अभी की लुट की आपके दो बॉल मेरे इमा मेरे, पुल जाओ, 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 घुल घपते बॉट, बॉट ठीट जोर दे जगू, जगू नहीं, जगू नहीं नहीं, मैं के तू नहीं आक शबुट। आएए, जब बलेश चल्याँड। सचली आकाण। रकाश्च वालकुनू। तोनी प्रावालती रचुत। तुर्वा गुरुदीदा खाल साथ श्रिवा गुरुदीदी फदे पगे। अगर तुम ना आती तु नहाचाने बाबू का क्या होता और अगर बाबू ना होता ते लोग मुझे नानक नाम चल दी कला तेरे पाने सरवधा पला बाबू बाबू मैं सच कहते हूँ अगर उस दिन भी तुम जैसे कोई आगया होता तो इस तुलसी की रामन में भी एक राम होता ओ तुलसी, हमको यह मुलूम नहीं, कि तरी रमाण में कोई राम है के नहीं, पर किसम वा गुरूदी, अज तो तरी रमाण में अनमान जुरूर आ गया है, ओ तुलसी, हम तेरे को सच बोलता है, अगर किसी भी राम अनका साया, तेरे पपड़े आना, हम उसकी गर्दन को वड कार्द देगा, उसके लंकाय को जा देगा, किसम वा गुरूदी, ये लो आता, ये लो पैसे, अले रहने तु, तुलसी रानी, फुर्सक में आ जाना, क्या? आहिस्ता बोलो, क्या? एक बार फिर आ जाना, मुह मांगे दान दूंगा, दोगे? राम कसम, अरे एक बार तु मांग के तु देख, तोला बरस की लड़की को औरत बनाने वाले, क्या तु मुझे फिर से लड़की बना सकते हो? अरे तुलसी रानी, बगवान भी कली से फूल बनाता है, फूल से कली तो वो भी नहीं बना सकता, अरे भगवान तो इंसान के साथ साथ तुम जैसे शैतान भी बनाता है, यह लो आटे के पैसे और पहले की दो, बाकी रहगे दस, बस, अरे वो मुच्छे वाले, कपड़ा गर्ज गर्ज फाते हैं और जबान मील भर निकल रखी है, सुना है, तुने अपनी बेटी को, शादी शुदा नहीं, अपनी कुमारी बेटी को चौथी बार मा बढने से बचा लिया, क्या बखती हो, अरे लाला, तुम्हारी कंदी मैली और लूटी हुई इजद के थान जिस धोभी गड़ पर धुलते हैं न, मैंने भी अपने बेटे को वहीं पर जनम दिया था, इसी डाक्न के पास, वालाला, वा, अपनी बेटी को मा काम नहीं बनने देना। दूसरों की बेटेएं को मा बनाते चाह। जा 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 जा। जा जीन हूँ फिलसी जल्डी-जल्डी आज़ण। यह लो यह क्या इसमें तुम्हेरे बेटे के लिए खिलोने है? बाबू मैंने तु सोचा था तुम रात भर मेरी गंदी जिन्दगी के बारे में सोचोगे और सुमा मुझसे बात भी करना पसंद नहीं करोगे लेकिन तुमने तो कमाल कर दिया तुलसी अगर तुमने ऐसा सोचा तु बाबू, मैंने बहुत उको देखा, बहुत उको जाना जिसके जिन्दगी पर कलंग लग चायना, उससे दुनिया दूर भागती है और मैं, बाबू, मेरी सिंदगी सिफ कलंग की नहीं, ग्रहन है, ग्रहन तुलसी, मेरी मजदूर साथी लोग कहते हैं, जब ग्रहन लगे न, तो जिस चीज में दो पत्थे तुलसी के डाल दो, उससे ग्रहन नहीं लगता तुलसी, तुलसी तो औरों को ग्रहन से बचाती है, तो तुलसी को ग्रहन कैसे लगती लगा बाबू, मेरी कारिफ मत करू, मैं रूपढूँगी अरे, रूए तेरे दूश्मन बाबा, हाँ बेटी, वो अपना बाबू है न, बहुत ही अच्छा है हाँ बेटी, वो बाबू बहुत अच्छा है, तेरी बड़ी तारीफ करता है, तुझे चुट्टी भी देता है मुनने के लिए खिलोने भी लाया, मगर बेटी, तु इस लायक नहीं है, जो किसी के बारे में ज्यादा सोचने लगी न जाने उसके हमदर्भी में क्या बात चुपा है बाबा, अगर उस दिन जगू के आदमियों के चाकु सेकुट चल गए होते, तो क्या होता बाबू का हो? वो मर सकता था तो? जो आदमी किसी के लिए बंडी को तयार हो जाए, उसके हम धर्ति में पाप कैसे हो सकता बाबा? तो ठीक कहती है बेटी, लेकिन बाबू आसमान वाले लोग हैं, हमारा तो धर्ती पर भी ठीकाना नहीं, इसलिए कहता हूं बेटी, तो बाबू के बारे में सोचना बिलकुल बंड करते है मैं कौन सा जान बुच का सोचती हूं? यह सोच जान बुचकर मुझे सोच में टाल देती है, पर तुम भी ठीक कहते हो, बाबू के बारे में नहीं सोचनागी, नहीं सोचनागी, बिलकुल नहीं सोचनागी बाबा, बाबू ने एक खिरों ने कितनी पैसे में ले आंगे? फिर बाबू की बाद? नहीं करूंगी, नहीं करूंगी, पर चलते हो बाबा, बाबु कह रहा था उसने कहा चाहता है क्या मैंने कहा चाहत तेरी, मैंने कहा समझा नहीं, उसने कहा तिसमत तेरी एक हमें आख की लड़ाई मार गई, दूसरी यार की जुदाई मार गई, तीसरी हमेशा की तनहाई मार गई चो थी ये खुदा थी, खुदाई मार गई बाकी कुछी बच्चा तो महगाई मार गई बाकी कुछी बच्चा तो महगाई मार गई महगाई मार गई एक हमें आमती लडाई मार गई दूसरी यार तीजगाई मार गई ये सिरी हमेशा के तनहाई मार गई जो कि ए खुदा के खुदाई मार गई बाके कुछ बचा था महंगाई मार गई तबीयत ठीक ठीक और दिल वार तबीयत ठीक ठीक, हाँ तबीयत चीत थी और दिन भी बेकरार नाचा जब किसी से प्यार ना था जब से प्रीत सपन में सबाई मार गई मन के मीख दर्द के गहराई मार गई नेन सीजी नेन के सबाई मार गई सुछ सोच मीख सोच आई मार गई बापी फूची बाचा का मेहा एंग मार एग मेरी मार एग कैसे वक्त में है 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 कैसे वक्त में ह और में हो गई महंगी यार की यारी के स्वास में दिल की लगी दिल को जब लगाई मार गई दिल लगी जो प्यार की दुहाई मार गई दिल की बात दुनिया को बताई मार गई और दिल की बात दिल में जो छुपाई मार गई बाकी कुछी बचा तो मिल्गाई मार दे, मिल्गाई मार दे पहले मुठी विच पैसे लेकर पहले मुठी में पैसे लेकर थेला भर शक्कर लाते थे अब थेले में पैसे जाते रहें मुठी में शक्कर आती रहें आए महंगाई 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 दुहाई है दुहाई है दुहाई है तुह कहां से आई तुझे क्यों मौत ना आई हाई महंगाई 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 शक्कर में ये आते की मिलाई मार गई कोडर वाले दुद्ध मलाई मार गई राशन वाली लैन की लंबाई मार गई जन का जोती की चलाई मार गई बागी कुछ बचे आँ महंगाई मार गई पर बागी कुछ बचा तो महंगाई मार गई महंगाई मार गई गरीब को तो बच्चे की पढ़ाई मार गई बेटी की शादी और सदाई मार गई किसी को तो रोटी की कमाई मार गई कपड़े की किसी को सिलाई मार गई किसी को तो रोटी की कमाई मार गई कपड़े की किसी को सलाई मार गई ओ किसी को मकान की बनवाई मार गई जीवन बेबस्तिन निशान दोटी कपड़ा और मकान तूंड तूंड के हर इंसान खो बेखागे अपनी जान जो सचि सची बोला तो सचाई मार गई और बाकी कुछ बचा तो महँगाई मार गई और बादी उच्छ बचा तो मेंगाई मार गई मेंगाई मार गई सुनो, सब लोग ध्यान से सुनो, आज कांम बंद किया जाता है सेट जी कहते हैं सरकार ने जायदाद पे सीलिंग लगाने का सोच लिया है इसलिए फिल Heart building का कांब बंद किया जाता है आप सब लोग कल लाकर अपना अपना इसाब लेदे जाना देखो पुनिम जी ये रही इस कमपनी की टोपी और चश्मा और बाकी कुछ बचिया महिंगाई मार गई क्या और नहीं तो क्या अगर तुम मुझे रुपया नहीं दोगे तो मुझे अपने लड़के की कीमत कहीं और से वसूर करना होगा मुझे दामाद खरीदना है लेकिन दामाद तो कन्यादान से मिलता है मिला करता था अब खरीदा जाता है और तुम्हें भी दामाद खरीदना होगा लेकिन मेरी मजबूरी तो समझो मैं भी मजबूर हूँ लेकिन पुराने तालुकाद को नजर में रखते हुए तुम्हारे जैसे भाई के होते हुए, ये कैसे हो सकता है कि सिर्फ 20,000 रुपय के लिए बहन का रिष्टा तूट जाए। भाड में गया इसा रिष्टा है। पिदा जी, जो राशन वाले का उधार चुकता नहीं कर सकते, जिन्होंने दो साल से इस मकान का किराया नहीं दिया, वो इन्हें 20,000 रुपय कहां से देंगे। मात जल्दी हिसाब होगी। रामचन, भारत नादान है, इसकी बात छोड़ दो, मुझे आट-दस दिन की महलत दो। आट-दस दिन के लिए अपनी नीन को क्यों हराम करती है। इनसे आज ही कह दीजिए, कि कर दें ये अपना बेटा निलाम और कमालें 20,000 रुपया। चमपा की किसमत में होगा तो उसे प्रकाश से अच्छा लड़का मिल जाएगा। प्रकाश से अच्छा तो क्या, अब तो प्रकाश भी नसीब नहीं होगा। ऐसा मत कहो, मुझे तरस खाऊ, रामचन। मेरे पिता जी ने कितने चाओं से ये रिष्टा माना था। वो कितने खुश थे चमपा रामचन के घर जा रही है। मैं कुछ भी करूँगा, मैं तुम्हे बीज हजार रुपए दूगा। मैं तुम्हे बचन देता हू रामचन। मेरे वापस आने पे आप खुश नहीं। खुश तो मैं बहुत हूं बहन। लेकिन ये क्या, मुझे आने की खबर नहीं दूए। नहीं सहीं। मगर भारत को न चिथी, न तार। मैंने, मैंने इसकी जरूरत नहीं समझी। भारत भाया, ये सब लो कहां गया। आपके पिता जी की तब्यत बहुत खराब थी। उन्हें हस्पताल ले गए हैं। कौन सही। इर्विन हस्पताल मिस्टर भारत, अगर ये इंजेक्शन और दवाईया आप चल्दी से ले आएं। तो मुम्किन है हम इने बचा सके। जी। ऐसी है। अंदबस्त हो जाएगा। क्या बात है तुलसी। इतनी राद गया आंजगाया। अपने बाबू को आपका घर मालू नहीं था। क्या बात है भारत। निम जी, मुझे कुछ रुपया चाहिए। भई, हिसाब तो गल सुबह ही होगा। हिसाब की बात नहीं हो निम जी। मैं मुसीबत में हूँ। मेरे पिताजी बहुत सख्त बीमार हैं। मदद कर दीजिए, जिंदगी बराहिसान मंद रहूंगा। राम कसम भारत, अगर मेरे पास कुछ भी होता, तो तुम्हारी मदद करने में एक पल की देर नहीं करता। अच्छा है, जाँ। सच बोल रहे हैं। राम कसम। राम की जिम। बाबु, ये बाबु लोगों के पस दवाई के लिए भी पैसा नहीं। सवाल दो पांच रुपय का नहीं तुलसी, सवाल दो पांच सो रुपाउं का है। तो आप क्या करोगे। आखरी उमीद मुनईम जी से थी, उन्होंना भी इंकार कर दिया। बाबु, तुम्हे ही थेरो, मैं अब भी आई। तुलसी। बस, दो मिनिट के चुटी मैं गई और आई। तुलसी। बसे आजा तुलसी, मुमा के दाम दूगा। ले, तुलसी आगे। बोल, सेवा में क्या हरपन करूँ। साथ सो रुपे। साथ सो रुपे। हाँ लाला, उस तिन तुम तिनों ने मिलकर मेरी कीमत लगाई थी। आज मैं अपना सौदा खुद करने आई हूँ। जल्दी से दे लाला, वरना कपड़े वाले के पास चली जाऊंगी। वो तो हजार भी दे देगा। अरे किस मन्हूज का जिक्र कर रही है। दुकान पर आजा। पहले रुपे। दे दूँगा, जल्दी क्या है। जल्दी है लाला, तु देता है के मैं जाऊं। तुल्सी, कहीं ऐसा नहो कि तु साथ सो रुपे लेकर रफुचक्तर हो जाए। लाला, तुल्सी जबान की पक्की है। और जानते हो, तुम्हारे आउलाद को मजदुरी करके पालती है। और यही नहीं, तुम लोगों का पुराना हिसाब भी चुकता करे। अरी पुराने हिसाब को छोड़। जल्दी से देते, लाला, मैं गई ओ रहा है। अच्छा, दुकान पर आजाना है। ले यह साथ से रुप में। उल्से! तुम्हारा उगला इसलिए नहीं घून सकता, कि इस पाप में बलिदान है। और पाउ इसलिए नहीं चू सकता, कि इस बलिदान में पाप है। तुल्सी, अपनी हिज़त बेच कर तु मेरी मदद करना चाहती है। बाबू, इस जब तो पहले इन्होंने डूट ले थी। आज तो बेच्ज़ती का सौदा करे थी। ला ला ला। तुल्सी! मैं जानती हूँ बाबू, तुल्सी इस लायक नहीं है कि तेरी रामयन का कागज भी बन सके। बगर तेरी मजदूर साथी तो हूँ। मेरी मजदूर साथी, मजदूरी कर और खा अपने मजदूर साथी की सौगन कि आज के बाद तु कभी किसी के लिए अपना सौदा नहीं करेगा। आज तुल्सी। और सवाज के कलंक इससे पहले कि मैं तेरा मू तोड़ दू। दफ़ा हो जा, दफ़ा हो जा। बगर बाबू, तुमारा बाप बिमार है। इसी अपनी किसमत बिमार है। तु घर जा, मैं अपना बंदुबस्त कर लूँगा। यह रही आपकी दुवाईयां और यह रहा बिल, 525 रुपे। देखे, मेरे पास तो सरफ 25 रुपे हैं। तो फिर 25 रुपे की दुवाईलो भाई, मेरा वक्त क्यों बरबाद किया। देखिए, मेरे, मेरे पिता जी बहुत सक्त बिमार है। एक दिन मेरे पिता जी भी बहुत सक्त बिमार थे। मुझे गलत मत समझे। मैं, मैं पड़ा लिखा हूँ। डिगरी वाला। आख यह डिगरी अपने पास रखकर मुझे यह दवाईयां दे दीजिए। कल में हिसाब चुकता करके यह डिगरी वापस ले जाओंगा। डिगरी? ए दोस्त, नौकरी मिले तो डिगरी डिगरी, नहीं तो बिगडी बिगडी। मैं जानता हूँ का तुम असली चहरा और असली मजबूरी लेकर आए हो। लेकिन मैं भी मजबूर हूँ क्योंकि यह दुकान मेरी नहीं। एक्स्क्यूज मी। हेलो। शुकल कैमेस। वाट दुवाट। एए। चार, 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 पुझा, पुझा। वाट। भारत। भारत। बस एक चोरी करना बाकी रह गया था। पिदाजी कैसे हैं। तुम्हारी जमानत कल सुगा होगी और पिर केस भी खतम हो जाएगा। चलो नहीं मैं, मैं खुद ही चला जाओंगा। सुनो जहां आज जाना है तुम्हें, वहां मैं ही लेकर जा सकती हूँ। बाप पीमारी में तलपता रहा और जिदी बेटा डिगरी जेब में लिए बेकार भूलता रहा। और भाया, आखरी सांसों में जब बाप को पता चला कि उसका बेटा चोरी करते हुए पकला गया। तो उसने दम थो दिया। ऐसी आउलाद से तो ना होना अच्छा है। लोग ठीक ही तो कह रहे हैं पिताजी। आप भी ठीक ही कहा करते थे। यह डिगरी कर्ज है मुझ पे आपका। मैं नाथ इकसे चुका पाया। और नहीं चुका पाँगा। साब अपना कर्ज वापस ले लिशी पिताजी। जिस इंसान ने नौकरी की आखरी उमीद को भाड़ के जला दिया। उसका जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता। सर। सर। यह नोटिस मुझे नौकरी से निकाला जा रहा है। ऐसा क्यों? दफ्तर में उसे ही रखा जाता है जो दफ्तर के लिए ठीक हो। तो क्या? तो क्या सर। मैं दफ्तर के लिए ठीक नहीं? जोड़ी वादों पर ज्यादा भहस करना मुनासिब नहीं। तुम जा सकती है। आप? हाँ, मैं मोहन की मा हूँ। आप शीतल के भाईया और भाबी है। जी। आप सुनेंगे अपनी बहन के करतू। इसने अमरीका में क्या क्या किया। क्या किया इसने? इसने हम मा बेटे का दिल जीत लिया। जी। और मैंने अपने बेटे को हुकुम किया। दफतर पहुंसते ही शीतल को नौकरी से निकालता। जिस लड़के को मैंने अपनी बहु बनाने का फैसला किया। वो मेरे बेटे के दफ़तर में नौकरी करें, रहाम रहा हूँ शीतल, इसलिए तो मैंने तुमसे कहा था कि आफिस में उसे ही रखा जाता है जो आफिस के लिए ठीक हो ठीकी गातना में, मोहन साथ अब आइसाब, अब आप ये मत कहिएगा कहां राजा भोज, कहां गंगु तेली आपके बेहन में जो गुन है, पूछे माद, कहिए ये रिष्टा मंजूर है यह आप शीतल से पूछ लीजी है जब पूछने पर मेरे बेटे ने मना नहीं किया, तो ये क्यों करने लिए? बोलो बेटी अगर आप लोग इजासत दे हैं, तो मैं शीतल से अकेले में बात कर लो क्यों, शीतल? हाँ हाँ, आईए शीतल, मैं उस दफतर का मालिक हूँ जह तुम गाम करती हूँ इस दबाव से दबकर शादी के लिए हाँ मत कहना है शादी प्याद जिन्दगी का सौधा है और जिन्दगी एतनी सस्ती चीज नहीं है, जो कि सिर्फ नौक्री के हाथों पिक जाए क्या तूटा? जी, जी, कुछ खास नहीं फिर भी अगर मन ना माने तो कोई बात नहीं दफ्टर में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ जाएगी अवे आसान सी बात है तुम किस विचार के समंदर में डूक गई? जो इंसान चोटी चोटी खोशी को ढूंता हो उसके सामने खोशी का भंडार खोल जाए तो उसे यकीन नहीं आता वो फिर बहुत से समंदर में डूक जाता है सार आपने मुझे इस लाइक समझा यह मेरे खोश किसम दे देखा बहुत बड़ी मोटर में आये थे छोटी मोटर की नीची आने वाला शायद बज भी जाए बड़ी मोटर उसे कुचल डालती है सीतल यह क्या किया तुमें? जो कुछ किया ठीक किया भारत गरीब है इसलिए उसका साथ छोड़ दिया भाईया कल अगर मोहन बाबू से भी कोई अमीर आदमी आ जाए तो क्या मोहन बाबू कभी साथ छोड़ दोगी? भाईया, मैं आपकी बहन हूँ और बहन की खोशी से जला नहीं करते मैं जला या नहीं जला यह मैं नहीं जानता लेकिन भारत को राह कर दिया तुमे भाईया, मैं कब तक देखती रहती कि कब उसे नौक्री मिलेगी कब वो कमाएगा, कब जिंदगी में सुप देगा भाईया, जो आदमी चोरी करके भागते हुए पकड़ा जाए वो जिंदगी भर भागता रहता है बहसों का साथ, मिंटों में छोड़ दिया जब तक साथ देने के लायक था मैंने साथ दिया अब क्या गरीबी के सिवाए भारत में और क्या बुराई है भाईया, तुम गरीबी की चार विवारी में रहकर गरीबी के हो गए हो मैंने मोहन बाबू के साथ दुनिया देखी है और आज जिन्दगी में पहली बार जिन्दा रहने का मौका मिला है यह तु बहुत पहले हो जाना चाहिए था भाईया, जाओ तुम्हें मोहन बाबू के घर जाना है नहीं भारत, मैं नहीं जाओगा भाईया, तुम शीतल के बड़े भाई हो और बड़ा भाई, पेता समान होता है हाँ, तुम्हें मेरी सौगन, जाओ भाईया भारत, तुम बेदर जाओ तुम्हारी जेगा मैं कुछ दूसर प्रोग्रम रिस्ट करनेंगा नहीं सिक अंदर नहीं मैं जानता हूँ, कि ये दुनिया आसेगी कि बाप के चिता की राख भी ठंडी नहीं हुई और पेटे ने गाना शुरू करतिया लेकर ये दुनिया ये नहीं जानती कि उसी बाप के अंतिन संसकार की सारी रस्में पूरी करने के लिए मेरे पास भूटी कौडी भी नहीं दीवी पे गाऊंगा कुछ रुपया तो मिलेगा कुछ पाग तो बुझेगी पेटे, एक अंगुटी को छोड़कर सगाई की सब रस्में पूरी हो गई ये ले, शीतल को पहना दे अरे, हाउसपोन? जी, जी ये, ये तो मामली से अंगुटी है, अभी उतार देते हूं जी, जी, जी कौन? अंगुटी, मुली में तो कर्वादी जी? जी, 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 ताओ, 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 ताओ लेड़ी हमारे विशी संगीत कारिकरं में प्रस्टूथ हेग इत गया कलकार है, भायरे और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं अपनी साकी और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं सपन नहीं यहां तेरे सच्चाई का मोल नहीं चुप हो जा कुछ बोल नहीं प्यार प्रीत चिलाएगा तो अपना गला गवाएगा पत्थर रख ले सीने पर गसमे खा ले जीने पर गार नहीं पर गार नहीं पर वानों पर गार नहीं आसु आसु ढलते हैं अंकारों पर चलते हैं तो और नहीं बस और नहीं करो आसु डार सब म कियान तो नहीं एार ओर भॉप हैं अंकारों किक बेन पार वार पत्रम कि किक आस्तिा इमेवागा किक क्ष़ है रार आसु बार रखी चाहिए इसना षार यार इननननों तर जएजत्षाओ कितन पर्नू जमाएंक। कितन गर्णू जमाने को कितने बर्नू जमाने को कितन गर्नू जमाने को कौन गुनों को गिंटा है कौन दुखों को चुनता है हम दर्दी का फूर हुई नेकी चकना चूर हुई जी करता बस खो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं दौर नहीं ये दौर नहीं इनसानों का दौर नहीं फर्ज यहां पर फर्जी है असली तो खुद गर्जी है तो और नहीं बस और नहीं गम के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं बीमार हो गई दुनिया बेकार हो गई दुनिया मरने लगी शरम अब तो बिकने लगे सुनम अब तो ये रात है नजारों की वैरों के साथ यारों की तो जी है बिगाड दू सारी दुनिया उजार दू सारी दुनिया उजार दू सारी कि जोर नहीं है जोर नहीं दिल पे किसी का जोर नहीं कोई आग मचल जाये सारा आलम जल जाये तो और नहीं बस और नहीं उनके प्याले आलम नहीं वाह वाह जब कोई दिल जला गी छेड़ता है तो दिलों में आग लगा देता है और वो क्या शेर था तो जी है बिगार दू सारी दुनिया उजार दू सारी वाह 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 क्या शेर भाह क्या बालम फ्रुवा क्या वाह क्या पालम क्या प्रुवा गम के प्याने ओनेगी अ फ्रफख़ कि ओिन घ्रहे से इन आज़ गज़ली का बिल नहीं दिया, बिजली वाले आए और कनेक्शन काट दिया जिस जिस का बिल अदा नहीं किया उसी ने कनेक्शन काट दिया भार है? रामचन जी ने चिक्थी बिजवाई है, पढ़ना तो क्या लिखा है? क्या लिखा? क्या करोगी सुनके माँ? सब खरीय तो है चमपा के होने वले ससुर ने लिखाया कि अगर एक महिने के अंदर उन्हें रुपया ना दिया तो फिर दोश उनका ना होगा लानत भेजो ऐसे रिष्टे पर इन्हें ऐसा खत लिखते भी शर्म नहीं आई देखो भाईया, ना तो चमपा कालेज जाएगी और ना ही मुझे दिल लेएगी हम लोग मेरे मजदूरी करके अपना खर चलाएगे लीपक, जब तक इस घर में मैं सिर्फ एक बेटा था ना मैं भी तेरी तेरे बगावत की बात ही किया करता था अब नहीं कर सकता लीपक, तुम ही ने तुम ही ने बताया ना के पिताजी के आखरी शब यही थे कि अगर चमपा का यह रिष्टा तूट गया तो उनकी आत्मा को सुख नहीं मिलेगा जीतेजी नहीं मिला, परने के बाद तो मिलना चाहिए भाईया, अब तक सारा बोजय आपने अपने कंधों पे लागा अब नहीं क्यों, अब मेरे कंधे कमजोर हो गएं क्या अगले, इनमें इतनी ताकत हाए कि तुम्हें तुम्हारी जिक्री के लिए इंदहान का दाखरा दे सको इन कंधों में इतनी ताकत हाए सब कुछ वैसी होगा जैसे पिताजी चाहते थी मुझे काम के सिल्सले में किसी से मिलना है अभी गया और अभी आया सेड़ जी, कोई भी ऐसा काम कोई भी ऐसा काम जिससे मुझे एक महीने के अंदर भेन की शादी के लिए 20,000 रुपया भाई के इमतहान का दाखला मिल सके मैं वो काम करने के लिए तैयार हूं तो इन कोरे कागजाद पर दस्तफत कर जो अच्छा हुआ तुमने अपना रास्ता बदल लिया पढ़न देती जी अभे ना तुमने दिने एक दम फिर जाएंगे तुम तुम देखते ही देखते अमीर बच जाओगे गूनने के लिए गाड़ी और फिर रहने के लिए आली शान मुकार मुरली वाले का पुजारी हूँ उसके सुदर्शन चकर से अपना चकर चली जाता है अगर किसी दिन ये चकर न चला तो असंपुरानी दिल्ली के क्या कह रहीं आप नहीं नहीं जिस्ट फर्स करो कि इस गंजे मिस्टर कमलदीप और इनके साथी चवनाज और कपड़ा खोदा मुँ में दबा के भाव बढ़ा देते हैं मिस्टर क्या राजन ये और इनके कुछ तीन हजार साथी सिमेंट और लुहा ब्लैक में बेचके नफ़ा कमाते हैं फर्स करो कि अगर ये सब पकड़े जाये तो कसम पुरानी दिल्ली की पसीना आ रिया है हम अगर सरकार को ये पता चले कि आप और आप के दूसरे साथी जनता को दुखी करके सरकार को खतम करने के लिए दूसरे मुल्क से पैसा भी लेते हैं तो पुरानी के साथ साथ नई दिल्ली के कसम भासी पक के लिए सर्क जी डर गए जोटी कपडा और मकान पर कबजा करने वालों के दिल छूए जैसे मैंने तो मजाग किया तो डाले मलिका एने की राम ऐसा मजाक मत किया करो मत किया करो सेटसी भारत आगे तुम जी सेटसी काम हो गया माल दिया माल लिया मेरा बस चले तुम शादी में एक पल भी देर ना होने दें लेकिन मा का कहना है कि शादी का महुरत कुछ महिनों तक नहीं और मा का कहना में टाल नी सकता और मा की होने वाली बहु एक छोटे से घर में रहे ये मैं बरदाश्ट नी कर सकता और शादी से पहले हम दोनों साथ में रहें ये समाज बरदाश्ट नी कर सकता इसलिए घर लिया है शादी तक तुम तुमारे भाईया तुमारी भावी इस गहर में रहता कैसा यह गार? Hmm, it's a beautiful house पहस चाना मुझे ओ तुम! दोस्त, उस रात के लिए मैं मौफी चाहता उस रात तुमने वही किया जो तुम्हें करना चाहिए था दोस्त, किया तो तुमने भी वही था जो उस वाद तुम्हें करना चाहिए था Hmm, सुनो, तुम आज भी असली नकली चहरा भाईचानते हो सच और जुट तो इनसान के चहरे पर लिखा होता है तो यह लो, हजार रुपया किसलिए? अगर कोई मेरी तरह हालात का मारा असली चहरा और असली मजबूरी लेकर आए तो उसके पीछे पुलिस मत तुड़ाना मेरा बाद तो नहीं बच सका शायद उसका बच्चा है वाबा, क्या घर लिया है भारत ने, मदा आ गया आप रुपया तो गिनिये बेटे, तुम क्या समझते हो अगर यह रुपय तो मुझे नहीं देते तो क्या मैं रिष्टा तोड़ देता? मा इतना कमीना नहीं हूँ सच? बगवान की कसम अगर इन रुपयों के बगार ही चंपा का ब्या हो सकता तो बोलिए भारात कब लाएंगे रामचंद जी तो तो रुपया रुपया अगर ना दू तो तो दोश मेरा नहीं अभी तो आप कह रहे थे कि आप इतने कमीने नहीं वो तुम्हा मज़ा कर रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि आप कमीने हैं बिठे मैं तुम्हारे स्वर्गिये पिता का बच्पन का दोस्त तुम्हारा चाचा हूँ चाचा येलो नोट और टाटा अच्छा जब का तुम लोग कहोगे शादी पकी शादी हो जाएगी धन्यवाद वाव वाव भया मज़ा आ गया ठीव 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 अपने होने वाले ससुर के बारे में ऐसा कहते है होने वाले है न मा है तो नहीं बिलकुल आओ आओ देपक बनगा इंस्पेक्टर हो गई जित पूरी सवाल जित का नहीं है भईयउ वाव लीपक आज जब अपने पास सब कुछ है तो फिर ये नवकरी करने के क्या जुरूरत है भईयग हमने डुगरी ने हमारा बडऊ आप मान किया है और आज जब मेरी डुगरी हमें मान देज है तो हमें भी इसे मान देना चाहिए मान सुना तुमने तुम्हें इस सोच में डूप गई मान विजय की अल्ला खेर करे क्या बात है हमीद मियाज अल्ला को बहुत याद कर रहो अबे नास देख तू भी तो कभी राम का नाम लियाकर लेता तो हूँ मैं टो हमेशा तेरे मुझे ते हधाई का नाम सुनता है जब सुनो तो एक άλλ Ett मेरा भाइ भारत या करिक्र है क्या किरदार है जिंदरिगी के भटकते मोड़ अगर मेरा भाइ मुझे नहीं मां तो शायद आज मैं इस सीमा पर लड़ने वाला सिपाय नहीं देश का दुश्मन होता, अमीदिया में अपने आप को लक्षमन तो नहीं कह सकता है, लेकिन, मेरा भाई, राम है, राम, अगर तभी ठीक नहीं है, तो अराम करो, बिलकुल फिट हूँ साप, तो फिर यह खासी, इस खासी से बच्पन में मा परिशान थी, स्कूल में टीचर, पॉज में, डॉक्टर, यह बीमारी नहीं, आदत है, आदत साप, लेकिन, दुश्मन के अलाके में कभी-कभी सांस भी रुकनी पड़ती, उस समय अगर तुम्हे यह खासी का दोड़ा पहत हो, बाई गॉड, फ्रांसिस अपनी सांस को रोक कर खासी को भी खा जाएगा साप पुलिस से बचने के एक ही रास्ता है, के गाड़ी छोड़ कर भाग जाएग, भारत, यह समाल कर रखो, इसमें दो क्रोर के हीरे हैं पुलिस तो निकल गई, लेकिन यह मलका नेकी राम कहा मर गई, आप ले क्या नशाय देशन शेराब, कुनाब, अरे, तुमने मुझे पहचान लिया, कहा जी लिगता है, बाबशी आगा, राम प्यारी, बुला पंडित को दिला दे फेरे, फेरे, बाबशी, बेजिया ने हमें सब कुछ बता दिया, इसके माबाप शादी के खिलाफ थे, तुम इसे भगा कर ले आए, घरवालों ने पुलिस पिछे लगा दी, इसलिए माने राम प्यारी से कहा, कि राम प्यारी इसे ऐसी कप्ड़े पहनाते, यह दूलन भी लगे, और पुलिस भी ने पाचानिक है, बात पसनाई, पंडित जी, पंडित जी, तो क्या दूलन नहीं, शादी ज़ाने माला पंडित है, नहीं, काका नहीं, यह पंडित भी और दूला भी है, पंडित जी, इस गाउं के खुलियावा में तुम भी खुल जागा, कुश प्योगे अभी लाया, मोजंबी भी है, संत्रा भी है, फल का फल और नशी का नशा, तो, तो, नम, मौका तो देख लिया होता, अगर पुलिस आ गई न, तो तुम्हारा ये नशा हम सब को ले टूपेगा, क्या हम सब कर दो तुम्हारा ये ना गंगा बुरी बिया ना झाल बुरान अगवान। जलबुरा पर पीने वालों को ओ पंडित जी ना करना कभी नसीहत पीने वाला मरते मरते बस करता यही बसीयत ओ पंडित जी मेरे मरने के बार पंडित जी मेरे मरने के बार पंडित जी मेरे मरने के बार बस इतना खोश्क उठाने ना मेरे मूमे गंगा जल की जगा मेरे मूमे गंगा जल की जगा खोड़ी मदिरा तप अका दे ना पंडित जी मेरे मरने के बार पंडित जी सतियो पुराने मल खाने से पोड़ी मिधी मंगवा लेना सतियो पुराने मल खाने से पोड़ी मिधी मंगवा लेना उस मिधी को समझ के चंदर मेरे मां के दिल तल दा दे ना पंडित जी मेरे मरने के बार पंडित जी मरने के बार मुझ भार लेना रिए का प्रित जी मेरे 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 मौत पे मेरी ओपीने वाले आँख जो तेरी भर आए मौत पे मेरी ओपीने वाले आँख जो तेरी भर आए पे जाना तू आँख के आशू पर कुछ जाब ना दिला पंडिक जी मेरे मरने के बाद पंडिक जी मेरे मरने के बाद पंडी मेरे मरने कि वर आए प्रोड़ आए प्रोड़े दिलाए पुझ कि बाद सफर आखरी लंबा है कोई साथ में साथी तो चाहिए सफर आखरी लंबा है कोई साथ में साथी तो चाहिए जूंके पहुचो जन्नत तक में जूंके पहुचो जन्नत तक एक दो तल साथ तिला देला पंडिक जी रे मर्णी के बादस तिला दस तक जाए यह कपड़ किसके है मेरे हैं बाजबन के यह कपड़ किसके है उनके हलो हलो इगल फोर जीरो टू स्पीकिंग गश्ट पार्टी के मताबिक पुल तूटने की वज़े से बढ़ती हुई हिंदुस्तानी फोज घिर चुकी है अगर अपने टैंक्स को वेस्ट बैंक से वेस्ट की डिरेक्शन में ले जाएं तो हिंदुस्तानी फोज को घेरे में लेकर खत्म किया जा सकता है और एंड आउट अमीद अगर इन्हें खत्म कर दिया जाए और एगल फोरो टू बंकर इनके हेड़कॉटर्स को खबर दी जाए कि पुल बन चुका है इसलिए बजाए वेस्ट को यह लोग अपने टैंक्स इस्ट को भेज़ें तो ना सिर्फ हमारी कंपनी बच जाएगी बलकि हमारी अट्रिल्रीन के टैंक्स उडातेगी अगर यह कैसे हो सकता है हम लोग तो सिर्फ पहुँच है हो जाएगा ख़की हमारी एढआरे यह Ab票 ख़की हमारी आपो आप कि अ कि यृट। पहर भार! भारत, गा हुआ? कुछ नहीं तो पर सामने देखो सर, सिर्फ चारी लाशे मिली है ऴॉ यॉ यॉ यॉॉ कही जा यॉॉ ऑ्त्रय व सिर्फॉ चर मैं और वाल, कर दोचई है यूजास! अराइब और वाल, कर दो। बजया ब्राइब कर दो, यूझा जो है बड़ाएब और दो, यूणा है अराइब? अब अब यह ख़बर मिली है कि हिंदुस्तानी फोजों ने पुल बना लिया इसलिए वेस्ट के बजाए अगर इसकी तरफ अपनी टैंग फोज भीजे जाए तो बेटर रहेगा ओवर एंडाउट अपने साथ ही बच जाएंगे हमीद braid वहाएज खूक एफ्ट या रुप apprendre के लिएमि अपने पर्चे बच जांगे सी अबुआ प्राइक हो गया है कि वो अपने मजदूर साथी के रहने के लिए एक मकान, बहने को अच्छे से कपड़े, और खाने के लिए अच्छी रोटी का बंदोबस्त कर सके, कालाओंगा और तुम लोगों को इस पस्ती से दूर ले जाओंगा, चलो हरनाम सिंग, कार तक छोड़ाओ मैं भी चलती, नहीं तुलसी, तुम बावा के साथ वापस जाओ, इन्याने में तकलीफ होगी, चलो हरनाम, मैं प्राजी को दरा गड़्डी तक छोड़ गयाता हूँ, मैं पैयन प्राइक खुल के बाता करांगे, कलो द्याने जानाना वापस, चलो प्राजी, आज तो उठ किलवाई वह बड़े मकान में जा बसेगी, कौन हो तुम लोग, जी हम आपके दामाद हैं तीनो, तो तुम ही वह भेडिये हो, अरे ससूर जी, अब भले भेडिये को हो यह कुत्ते, हैं तो आपके अपने ही, देखो, मैं कै तु मेरा पीछा छोड़ दो, अरे तुलसी, मैं पानोगे, ठीक है, मैं चलती हूँ, लेकिन मेरे बाबा को भी साथ ले चलो, बाबा, चलो चल भई रासनवाले, उठा अपने ससूर की तोजी को आओ, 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 आओ कुत्ताओ मैं पानोगे, आओ, बार्स, बाबागे, बाबागे, बादा जाज अजल कर दो. कि लगाने. लगाने. कि लगानेद एर जाल कर दो. भर वहाने, हुँे हुँ! लगाने, हुँे हुँे! फड़ को değişौब को पिटुमार कोईू ढूआ झालो कोईुमार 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 fitness कोईुमार कोईुमार produce ईग!! मुना… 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 । बचाँ़! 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 अर्णम्टी! इन खुदोने मेरे बाबा को मादाला! मेरे मुने को मादाला! अर्णम्टी को पहले वी कहा था कि तुलसी मेरे पाड़ है और इस देश की बेटी और मैने तुलसी को कहा था कि कसम वागुरू दी अगर तेरे जीवन में कोई रावना आया न तो मैं इसकी करदन को काच डालूगा! करें कि मारा देशाद मुने पहले न पहले फाड़ा मित्था यागे! मुनला! और आयाया! आई मरा देशाद आया! पहाड़ा मित्वाड़ागे! आदर! अपराधी! आदर! गृू महाराच केंदेशन कि सवा लग से एक रडाओं ता गोविंद सिंग नाम कहा हूँ मेरे से में तो सिर्फ तीन ही आए चलख तीन रावन मारके हर्णाम सिंग को फासी लगती है तो लगण दो की फरक पंदा हर्णाम सिंग सारी पस्ती जानती है कि तुमने दोशो भापी वो लोग थी और हर्णाम सिंग आज अपने पास सब कुछ है मैं इंसाफ के लिए बड़ी से बड़ी अदालत का दरवादा खटकटाऊंगा बड़े से बड़ा वकील करूंगा तुम बरी हो जाओगे हर्णाम सिंग बबू मैं और आपके घर क्यों नहीं बबू मैं इस लायक नहीं कि तुलसी एक दिन मैं मुसीबत में था तो तुम अपने आपको बेशने के लिए तयार हो गएगी और आज कहती हो कि तुम इस लायक नहीं कि मेरे साथ मेरे खार चल तुलसी, तुम्हारी रामायन में राम नहीं, मेरी रामायन में सीता नहीं तुलसी, चलो घर चलें मा, यही है तुलसी, मेरी मज़दूर साथी, आजसे यही घर में रहेंगी बहीया बजी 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 मा बजी कहा खो गया था रे बजी, कहा चला गया था तेरा, तेरा पासु कुछ नहीं मा मोर्चे पे था, तेखने रही यह वर्दी बजी बजी मैंने कहा तो नहीं कि जब तक इस लाइक में हो जाओं कि अपनी शकल दिखा सकें घर वापस नहीं बजी हाँ जी हम तो इस लाइक भी नहीं कि भईया हमसे बात भी कर सकें अरे चंपा तेरी तो चंपी करो गमशरी करके है मेरे हिस्सेगी राखी रखिये न दायने हाथ में ना सही बाय हाथ में बांदे भारत आप यह आजकर तुम भारत भारत भाग करने लगी अगर तुम्हे नाम बहुत पसंद है तो चलो आज से हम अपना नाम भारत रख लेते अपने कॉलेज में शीतल ने एक ड्रामा किया था उसके हीरो का नाम भारत था विलन के नाम मोहन तो नहीं था नजगी राम प्लान के मताबिक आप लोग अपने अपने प्राविंस में अपने अपने प्राइंट में ग्यायू, चावल, सरसों का तेल, मत्ने का तेल, घी, बाजरा, मक्का, खाने पीने की हर चीज चीज को खरीद कर खुफिया गिधामों में दबा दें जैसे ज़ जाल से माल दबेगा वैसे वैसे भाव उथेगा एक करोड की लागत पर बीस करोड का मुनाफ़ा होगा बोलिया आपका मन्जूर है, मन्जूर है वाव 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 यह हुई ना एक था, मुझे खुशी है कि आपने नेकी राम की बात मान ली और इस खुशी के मौके पर मैं आशा रखता हूँ कि आप नेकी राम के घर पर आकर एक छोटी दावत कबूल फरमाएंगे अरे मुहन बाबू स्वाक्तम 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 आप जैसे होनार आद्मी को देखकर तबीद बाग बाग हो जाती है बगवान करे हर बिसनसमेन आप जैसा हिमानदार हो जाए आए आको दोस्तों से आओ श्रीकाली चल्ड़ा अब बावदी दो श्रीगोपाल और आप है श्रीप भारत और यह हैं शीतल मेरी वनेवाली पत्नी हेए शाय जयादा आओ को पहले कभी देखा है जय कि पाटी मिले होंगे आपको याद ने नहीं रहा है पाटी में नहीं सहण आपने इने पीवी पर देखा को आजी वी, है अब यादा, हम लोग की मंगनी की रात थी, मैं बहुत खुश था, और आपने तर्थ पर अगाना सुना कर उस खुशी की घड़ी को चार-चांग लगा दिये, क्यों जी तो? महान बाबू, खुशी के मौके पर तर्थ भरा की छेड़ना, पड़ी मन हुसी बात होती है, मैं उसके लिए शर्मिंदा हूँ यह कहकर आप मुझे शर्मिंदा करें शीतल, बुथ बनी खड़ी हो, भूल गई अपने पराणे दोस्तों को, नहीं मुझे पैचाना और नहीं भारत को तो आप दोनों एक दूसरी जानते हैं, पुरानी पैचान है हाँ मोहन सहब, शीतल ने बहुत गीत काये हैं टीवी पर, क्या जोड़ी थी इसकी और भरत की अरे शीतल, हमसे ही परदा बस, यूहीं, कभी मौका ही नहीं मिला मौका मिला नहीं करता, मौका जूनदा जाता तो इसे अच्छा मौकार कब मिलेगा शीतल भी है, और धरत भी, और हम भी तो हो जाए, एक मुद्दत हुई है इन दोनों के गीत को सुने हुए क्यों, शीतल, मिल गया ना मौका? मगर, मैं, मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ क्योंसाब, आपको भी कुछ याद है और भी भूल चुकी है? खाप के धुंदले शहर में अकसर एक परचाईं फिरती है वाह, तो आपको याद है, तो हो जाए लेकिन आपको अकेले जाना होगा क्योंको शीतल को सब कुछ भूल चुकी है कोई साथ ना दे मेरा, जलना मुशे आता है हर आग से वाकिफ हूँ, जलना मुशे आता है तो छेड दो नगमा, भरका दो चिंगारी और लगा दो आग महफिल में मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा इन रस्मों को, इन गस्मों को इन रिष्टे नातों को मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा इन रस्मों को, इन गस्मों को इन रिष्टे नातों को मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा इन डिष्टे ना भूलूंगा कर दो कर दो दो कर दो जो एक रह एंग है। समय की धारान, वो समय की धारान, मर तह जानी है, जो घड़ी की लेंगे, वो जो घड़ी की लेंगे, वो ही तह जानी है मैं बन जाओं सास आखरी, मैं बन जाओं सास आखरी, तु जीवन बन जाओं जीवन से सासो करिश्टा, मैं ना बुरूँगी, मैं ना बुरूँगी, मैं ना बुरूँगा आप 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 कभी दिल दुलहन हो कभी ना संग छोड़े नजर नहीं आना है कहीं भी बस जाएंगे ये दिन कट जाएंगे अरु क्या बात चली तो देखो रात घली ये बाते चलती रहें ये राते धलती रहें मैं मन को मंदिर पर जालू तो अफ़ा जन बन जा मंदिर से पूजाता रिष्टा मैं ना भूलूँगा मैं ना भूलूँगा मैं ना भूलूँगी मैं ना भूलूँगा मैं ना भूलूँगी बस्वारी सकता कि रहाँ परोड़ को नाजबें राग, जूज़ हुआ, जूऊए लॉग परोड़ की बाग, लॉग्पं एाप, लॉग्पं लॉग्प तो जूएड वाया? तुमने बहुत अच्छा का आया, मुझे बहुत अच्छा लगा, गुटनाइट अरे हमीद, तुम्हारे बारे में विजे से इतना कुछ सुन चुका हूं लगता मैं तुम्हे बरसों से जानता हूं भाईजान, आपके बारे में इतना सुन चुका हूं कि लगता है, आपको सधियों से जानता हूं बर्गुदार वैसे आपकी उमर कितनी है काट दीनाबाद, खेर भाईजान, किस्सा मुक्तसर सा है यह विजए है न विजए, हर वक्त आपके नाम की रट लगाए रहता था और कहता था, कि हमारा देश मेरे भाई जैसे इंसानों के बल पर जिंदा है और सच पुछी तो भाईजान, जंग के मैदान में जिस जजबे ने कमाल कर दिखाया, वो जजबा आप है हलो मख़ँड़ से बोल रहे हैं? वह बोली है 15,00,00 का क्यों उत भाई है बहुता की, बहुता की आइवरी गूट बहुट हलो पक्धग लोड़ जैंघी लोड़ो आई, बखाय तपल आज़ी है था पलाट जैंकमड इनedब बहुता कैं लिगधे चले exam आज दबा लिया, very good, very good, मुबारक हो, मुबारक हो अरे, सुबह हो गई, आज तो 15 अगस्त है, आज तो लाल किले पार प्रधान मंतरी की स्पीच है, मैंने आज तक मिस नहीं की जब आंकें से हैं, जब आज तक मिस नहीं है, लेकिन बहुत बड़े दान से वही वश्तोएं दुकान में या दुकान से की से दिख रहू है और इसमें जब दरदी संगेमिंग मुझे हो, कि ऐसे लोग वे नजाय सरीटे से समान को रोगते हैं और इंके भार से बेश्त रेखते हैं, वो लोग जो पाला बजार करते हैं, इंसे सकते तक प्रेवार होना चालेगे, सकते तक उनको चजार दिना चालेगे अगर जियो तो इस देश का सच्चा शेहरी बज़ाए नौजवानों को हमसे भी जाजा एक मलगूत शक्ति शाली भारत की जरूरत है और भारत तो नौजवानों की उतनी ही जरूरत है भारत आज तुम्हे रोटी कपड़ा मकान की जरूरत नहीं तो प्रधान मंतरी के भाशित दुराई देने लगे तुम चाहते हो दबायावा अनाय बाहन निकाल दिया जाए सेट जी रोटी कपड़ा और मकान की जरूरत तो इनसान को सद्यों पहले भी थी लेकन तब उसकी जरूरत पूरी हो जाती थी सिर्फ इसलिए कि तब अनाय दबाने वाले सेटने की इराम नहीं थे भारत हनाय दबाने वालो जर अब बाहर निकल कर राशन की दुकानों पर भीड तो देखो राशन की दुकानों की भीड कम करना हमारा काम नहीं सरकार का काम है हमारा काम समाजवाद के सपने देखने वाली सरकार को खट्म करना है सेड़ जी सिप पहले के हालाद के मारे हुए 60 करोड इंसान अपने हाथ हाँ आप जैसे सर्मायदारों की गर्दन की तरब हाँ है अगर हमारे खिलाफ जाने की कोशिश की तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा सेड़ नेकी राम के पास जो तुम्हारे दस्तखत किये हुए कोड़े काखजात हैं वो तुम्हें फांसी के फंदों तक ले जा सकते हैं येस इंस्पेक्टर दीपक स्पेकिंग मैं आपको आर्ट तस उफिया गोदामों का पता बताना चाहता हूं अगर आप वहां आज ही छापा मारें तो अनाज ही अनाज मिलेगा इंस्पेक्टर दीपक तुम्हारे भाई के दसकत कियुए ये काखजात हमें स्पेशल ब्रांच ते बेज़े हैं और इन काखजात से ये सबूत मिलता है कि जिन जिन गोदामों पे तुमने छापा मारा वो तुम्हारे भाई के थे ये नमुम्किन है सर और यही नहीं तुम्हें याद होगा जब मैंने स्मगलिंग के एक गेंग का पीछा करके पुनम नाम के एक लड़की को गिरवतार किया तो उसे किसी ने गोली का निशाना बना दिया और इन काखजात से ये भी सबूत मिलता है कि उसका काटिल तुम्हारा भाई है भारत की नाम वारिंट क्या कहते हो ये कभी नहीं को सकता मेरा भारत कभी कोई बुरा काम नहीं को सकता यहीं तो हैरानी है माँ पबई ये सस्य काटा काम होगा अब वो शहर से बाहर नहीं जा सकते हैं तुम यहीं पर जूटी दो आज की ताजा ख़बर बड़े-बड़े शहरों में सिर्फ चार दिन का राशन बाकी रह गया सरकार देली से और पंजाब से गाड़ियों में अनाज भर-बर कर भूके शहरों को भेज रही सजनों आपका इदास नेकी राम आपको हमेशा नेक सला देता रहा है आज फिर सला देता है कि अगर दो चार रेल के पुल उड़ा दिये जाएं तो गाड़ी मंजिल तक पहुच ही नहीं सकती लेकिन नेकी राम जी पुल उड़ाने से फाइदा? पाइदा अरे जनता आग लगा देगी सरकार का तक्ता पलड़ जाएगा तब सरकार को मालूम होगा यहूं का बेवपार अपने हाथ में लेना कितना महंगा पड़ा अगर सरकार बेवपारियों की पीट पर छुरा गोंप सकती थी तो बेवपारी भी हाथ में चूड़िया पहन कर नहीं बैठे हुए वह सिफने की राम वह कौन-कौन सब फुल उड़ाना है मुझे ये पदला दिया जाए पहला बार बंबई जाने वाली गाड़ी पर हो ये काम मैं आज रात को ही कर देता और इसका इल्जाम भी भारत के सर होगा वह कैसे भारत के दस्तखत किये हुए कोरे काईजाद जिंदाबाद कुछ पुलिस तक पहुंच चुके हैं और कुछ मेरे पास हैं अब तक तो पकड़ा भी जा चुका होगा भाया की गाड़ी शीथल आखर बात क्या है जी कुछ खोटन है जिसके कारण दुबली होती जा रही हो नहीं तो अंगोठी निकालती हो पहनती हो ये शादी के काड़ पसंद निया है तुम्हे मुझे आपसे कुछ कहना है रोका किसने दिल और दिमाग में एक अजीब सी कश्मकश है कहो ना ये ये शादी नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती इसलिए कि मैं मैं आपसे मैं मुद्द से जानता हूं कि तुम किसी और से प्यार करती हो फिर भी अब मुझ से शादी करना चाहते हैं तुमने उससे शादी क्यों नहीं कि जिससे तुम्हे प्यार था प्यार है वो मेरी भूल थी भूल नहीं पाप कहो हाँ हाँ पाप मैंने दौलत को प्यार से ज्यादा कीमती समझ कर सपनों की ताज महल को काला कर दिया आप मुझे थपड मारने के बजाए ताली बजा रहे है तुमने अभी जो कुछ भी कहा मैं बहुत पहले से जानता हूँ और शीतल मेरा वो कहना के मां कहती है शादी की महुरत में बहुत महीने बाकी है सब जूट था न तुक था मैंने ये सब कुछ तुम्हें परकने के लिए कहा था और इस परक की कसोटी तुसे इटने की राम की घर भारत से हुई मलकात थी तुमने कहा मैं भूल चुकी हूँ उसने कहा मुझे सब कुछ याद है वक ये लगा रहा था कि तुमने मेरा हाथ छोड़कर उसकी आवास में आवास मिला दी मैंने उसी वक्त तुम्हें अलविदा कह दिया था शीतल अगर मैं तुम्हें भारत से दूर लाया हूँ तो मैं तुम्हें भारत के पास वापस भी ले जाओगा मैं जानती हूँ अब ऐसा नहीं हो सकता हो का मैं अभी गया अभी आरा अरे वाह दोनों तरफे आप बराबर लगी हुई शीतल ने आपको आवाज दी और आप आगए मोहन बाबू शीतल की आवाज सुनने वाला भारत मर चुका है खाओ शीतल की गसम अपनों की खाई जाती है वैरों की नहीं भारत शीतल अब भी आपसे प्यार करती है मोहन बाबू मैं दीवार पे सजने वाली तस्वीर नहीं जिसे जब मन में आया उतार दिया जब दीवार सूनी लगी तुसे फिर से लटका दिया अरे घुसा छोड़ो यार मैं तो अन जाने से तुम दोनों की कहानी में आ गया अब जान भूच के निकलना चाहते हैं आप दोस्त प्यार की कहानी एक ऐसा पिंजरा है जिसमें मन का पंची फड़ फड़ा तो सकता है अगर निकल नहीं सकता भारत अहन हसते खेलते जिंदगी की हर मोर से निकल जाता है और भूम के पीछे कभी नहीं देखता आपकी हंसी रोरो के कहती है कि आपका मन दुखी है मैं? मैं क्यों रोने लगा? इसलिए कि आप विशीतल से प्यार करते हैं नहीं भारत तो प्यार करने वाले जब फिर से मिल जाएं तो इसरा प्यार करने वाला कभी दुखी नहीं होता आप बाबू और भी गम है समाने में महपत के सिवा अलो हाँ विजे मैं बोल रहा हूं आया कहां से? आय शीतल के घर से शीतल के घर से? आइस्ता बोलो विजे तुम अपनी यूनिफर्म पहन के यहां फॉरंच ले आओ आपके नाम वारंट नेकी राम के पास आपके दस्तखत किये हुए कोरे कागल बंबई के रास्ते में रेल के पुल भाईया कौन विश्वास करेगा आपकी बाता तुम करोगे इससे क्या फाइदा विजे मैं अगर अकेला निकला तो पकड़ा जाओंगा मुझे एक साथी की जरूरत है तुम्हारे साथ निकलकर अगर उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया तो फिर जिंदगी के बहुत से रास्ते साफ हो जाएंगे अंदेरे में तीर चलाने वाली बात है भाईया लेकिन इसके सिवा कोई चारा नहीं विजयाओ आप नहीं जा सकते आपको मेरे साथ पुली स्टेशन चलना है मुझे एक रात की महुलत है मैं एक पल्क की महुलत नहीं दे सकता अगर तुमने महुलत नहीं दी तो अनर्थ हो जाएगा देश के दुश्मन अपनी चाल चल देंगे और भाईया को बेगुना साबित करना नामुम्किन हो जाएगा इस महुलत का फैसला मेरे ओफिसर्स कर सकते हैं मैं नहीं दीपक मैं तुम्हें गैरंटी देता हूँ कल सुबह तक भाईया तुम्हारे हवाले हो मैं मजबूर हूँ आगल मत भाईया मेरा कर्तव ये इस देश का कानून है और मेरा कर्तव इस देश की रक्षा आये भाईया देख दीपक सवाल इस बात का नहीं की कर्थविय के रास्ते पर कौन आगे है और कौन पीछे है सवाल तेश की रक्षा है अगर आज तुमने भाईया को जाने नहीं दिया तो शायद जिंदेगी भर पश्तावा रहेगा मैंने कहाना मैं मजबूर हूँ विजय विभाग यह जिए अरुपक भाईया को मनजिल तक नहीं पहुचने लेगा अचला प्राजी आम किस बर्ष की दवा है खारत कहां है कश्मीर से कन्या कुमारी तक सदेश तुम जीव के पास ठेरो वके सर्थ भाया मैं कहता हूं बहतरी इसी में है चुप चाप मेरे साथ चलेचलो अब वक्त मैं फिर कहता हूं मुझे सिर्फ आज रात के लिए छोड़ दो मेरी जूटी आपको पकड़ना है छोड़ना नहीं चलिए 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 हे छोड तो नहीं आई न भाया मैं कहता हूं रुक जाओ अः चलिए हुआप जलिए प्ढ़्स मुपख रुप आँ जलीए जीतर तुम किसी भी दरेन की चीप लेकर अगले मील वाले पत्थर तक पहुंचाओ मैं वहां पहुंचता हूं जल्दी पारत तुम्याई इतरो, में तार्ब देले कि खुश कर्दियो कुश कर्दियो पारत कुश कर दो झाल झाल पम्याँ तुम्याँ पारत पूरत पारत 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 लाज़ करशके दो दो 새cko था रॉछ एंग ठॉछ तान समकर जुछ लाज़ कर दो दो लाज हो रखके में अबना रखके में तुम तुम ठीक हो ना ठीक ही तो हूँ बोल्जियों की हावा सुनके मैं डर क्या था इसे पहले की दीवा क्या आजाए हमें यहां से चले जाना चाहिए पीछे क्यों? ताकि पीछा करने बारे को देख सको बहुत खुन भेगया है लाओ रुमाल बंदू हाँ बहुत दर्द है ना? मैं जानती हूँ गोली लगने के बाद बहुत दर्द होता है तुम तो ऐसे कहरें जैसे तुम्हें गोली लगी हूँ गोली तुम्हें लगी, मुझें लगी एक ही बात है ना? चलो जग को भाले ख्यालों में जूले जल जग को ले अलामों में जूले बहारों में जूले सिसानों को जूले आप तेरी में मालक सवार तुकल हलकन का मालक जो दुल हलकन का अना बनून ही नना बनून ही यना बनून ही तीपक ने एक मुसाफर से मोटर साइकल चीन ली है, वो पहुंचता ही होगा भाया खून, शीतल शीतल, शीतल शीतल मुझे बताया तक नहीं तुम्ही बहुत दूर जाना है बड़ा काम करना है तुम्हे मेरी सोगन भारत जिन को प्यार किया जाए, उनका दिल नहीं दोड़ा करते जाओ भारत शीतल पहले भी तुम्हारी आमानत थी अब भी हम इसके साथ है इसको कुछ नहीं होगा जल्दी जाओ नहीं तो तु मेरा मरा मुझ देखोगे भी या चलो ये लग शीतल को हस्पिटल ले जाएंगे तुम चलो विजे अपनी भाई का ख्यार रखना अपनी भाई का ख्यार रखना भारत कहां है? कश्मी से कन्यों घुमारी तक बहुत बाबो गाडी घुमारी जी शीतल को हस्पिटल ले चलते है नहीं भाया नहीं हस्पिटल जाने का वक्त तो निकल गया है अब कहीं और जाने का वक्त आगया भाई मुहान बाबो अब तो कुछ ही सांसों की महमान हो सुने आप आप तुलसी है ना? हाँ आप मुझे नहीं जानती जानती हूँ आप आप बाबो की नामन की सीथा है मैं और सीथा नहीं दूसी नहीं सीथा तो बनवास में भी साथ देती है मैंने तो दुप में उसका साथ जोड़ दिया था तुलसी भारत फिर मसीबत में है तुम उसका साथ में छोड़ना यह लो उनकुठी इसे पहन लो भी यह आपके हाथ में अच्छी लगती है तुलसी जानेवानों की बात नहीं मोड़ा करते है इसे पहन लो भगवान की है नहीं मेरी ना सहे तुम्हें तुम्हारे भारत की सोगा भारत आपका है तुम्हें मेरे बात की सोगा अब तु पहन लो लाओ लाओ शितन भाया आप रोने लगे है नहीं शितन हाँ अपनी बहन को विदा करते हुए भाय नहीं रोएगा तो और कौन रोएगा मोहन बाबू आपने मुझ भी बहुत से एहसान किये है एक आखरी एहसान और करेंगे को तो भारत खत्री में है भारत खत्री में है उसका उसका साथ दीजे बादा में बन जाओ सास आखरी तो दीवन बन जाओ जीओन से सास आखरी मेरा अंदी मेरा अंदी मेरा अंदी मेरा अंदी शीतल मुझे, मुझे हवा एक च्छोंक आया और आक अराल विदा कह गया मुझे, शीतल भाईया, हालाच जब यकड लेते हैं तो इनसान बुरी से बरी बात सोचता है शीतल को कुछ नहीं होगा अगर कुछ नहीं होना होता ना तो इतना कुछ नहीं होता विजे खैर, तुने ये जीप कब रोकी, क्यों रोकी बेवर्शी के आलम में आप फूट फूट के रो रहे थे बाद उसे खून बहरा था और दीपक तेज रफटार से पीछा कर रहा है वह हम तक तो नहीं पहुंच सकता लेकिन जीप किटार पे गोली चला की उसे बेकार कर सकता है इसलिए अपने आपको यह चुपा लिया चलो विजे, चलो उसे थोड़ी दूर और जाने दीजे भाईया पहले पासफ़ले काउं के हस्पटर जाएंगे यह तो पुलिस के से पहले गोली निकालो डॉक्टर बिना पुलिस को इतला दिये मैं कुछ नहीं कर सकता फॉजी अफसर होकर आप इस तरह गैर गानुनी काम करने को कहते हैं गोली निकालो डॉक्टर नहीं तो मेरा भाई गोली गार देगा अच्छा यहां कोई आया था यहां तो कई आये कई गये वो तो शायद आप वो हैं जिन्होंने गोली चलाई थी मेरी बात का जवाब दो डॉक्टर गोली निकलवाने वाला अपने भाई को लेके निकल गया पुजे है हो रही गोपाल की गारी पुजे है पट तेरी पेट्रोल शतम हो गया गोफाल बहुत आगे निकल जाएका उससे पकड़ना मुशकल हो जाएगा फिलहाल तो दीबक से बचना मुशकिल है अलो ब्रदर वीजे तीपक भाईया तुम मोटर साइकल लेकर चलो मैं इससे इन्ने पटलूँगा भाईया मैं कहता हो रुप जाओ दीपक मुझ में विश्वास करो मैं वापस आकर अपने आपको पुलिस के हाले कर दूँगा अआट हराओ बहुत बहुत गारी रुके! हाँ, भाईया तो गए! Shut up! I'm so sorry. I am so sorry. I am so sorry, you shut up! Police officer हो तो तेरे जैसा. मुझे तुम पर नाज है. वैसे मैं भी कोई देश का दुश्मन है. मुझे भाईया तक पहुचना है. देख मेरे भाई, जीप में पेट्रोल खतम है, और तेरी मोटर साइकल गोली खाके घाल बढ़ी है. चल कहीं से दूसरी सवारी का बंदबस करें और आगे चलें. मैं और तुम्हारे साथ? क्यों? पुलिस और आर्मी का तो चोली दामन वाला साथ होता है. साथ जिएंगे, साथ मरेंगे. गाड़ी इदर से जाती है, उदर से आती है. एक ही वार में दो फुल उड़ जाएंगे. रेलवे लंगड़ी हो जाएगी. उसके बाद एक वार और और बंबई का रास्ता बंद. घटिया आदमी घटिया बात करता है. कॉपाल, दो चार पुल उड़ाने से सिर्फ दो चार हजार आदमी मरेंगे. नेकी राम से कहो कि किसी भयानक ताकत से आटम बं लेकर फोड़ दे. पिर चारो तरफ लाशें लाशें होंगी. तुम और नेकी राम मिल के लाशों का ब्योबार करना. सबसे पहली लाश तुमारी होगी. जिसके लिए बंब नहीं, जिरुफ एक छोटी सी गोली चाहिए. सोच लो, तुम्हारा दोस्त हूं. भारत मेरा दोस्त नहीं. भारत सबका दोस्त है. हाँ, तुम उसके दुश्मन हो. और दुश्मत को जिन्दा नहीं चोड़ना चाहिए. साल्सा पिठ पेवार नहीं करता. पर तुम्हारे तो छाती नहीं. छाती जीरों की होती है, चुओ की नहीं. साल्सा, तल्वार फैंक दो. नहीं तो गोली चल जाएगी. हाइक दो, रिवोल्वर! नहीं तो तुम्हारा ये बाम तुम सबको औरा देगा. अगर मार्द हो, तो दो बराबर की टककर. लड़ो बिना तल्वार के. अला. अगर मार्द हो, तो बराबर वाले के साथ टककर लो. हाहा! हाह! जानिक वाएबस रफन बर्फ तुसराद लगान दन का वाएबस तुम्हारा तो साथ इवाराच! आप मेजाएगा! वाहा! पड़त हमें! हुड़! प्राइ, सामकन के! पर्ड़ू! आपारी जैं हम भपुष, तौर दिजम मुझे! कि अब्लड़ों वा लित अपझतकि में जहा है। अब अफिज कर सुपल इसा के वी दूंत मानया है। अब का कुस्छा कर जा ज़ाद। कर भापक jisen अन्दाति गाद है। सर्षों атыट वका के जोनते मानले genau जातिया। अगर क्रेदाद। तोली चड़ते हमारिया हीर शीकर आप पला जो पला शोलते हो कस शीया का आगे अस्तवाल अखरत पड़ी बुड़ा दा दी अप राजी तुसे बंबरूद उठालो तो मैं पराज़ा आउँ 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 अच्छा तो होता अगर लेकी राम प्लान के मताबक इस भारत की गर्दन भारत सरकार के फंदों में गुठ जाती लेकिन मुरली वाले की मुरली यही सुनाती है कि इन तीनों को फोरण गोली मार दी जाए कि फंदो आउपा कर हाथ आको प्लाँ चाँ प्ला गजड़osa छोरर्दन यहन भार्दन और दोन बहुदन गजाओ गए हम चुब करते हैं जल को बादे हम ची फिरेग में जल ओखाइए। करी और रेके इका भुटा ! कर जप सर्वेट ! फजे ! आउ सह Но कर राफ ? अब बोल! आच्छा गोडी! अब रादी, अब रादी, मेरी, मेरी! अच्छा मेरी पार्टी है, आच्छा आच्छा अब फोड़्न रादी जीजा हो अब रादी polite अब राक हचिए बाया More हुआ एär हाँ हाँ यह भोष हो गया भारत के साथ यो भोष में आओ और अप्नी आखों से देख लो तुम्हारा भारत भेखो आगर उसे यहां से बीचे भेंग दिया जाए तो उसकी लाहिज तक नहीं मिलेगी अगर उसकी खैरिये चाहते हो तो अपने आपको मेरे आदियों प्यावाले कर दो दोन अपनों पर बारूत लगा दो और हैंडल दबाकर ट्रेन के साथ इन चारों को भी उड़ा दो जल्दी करो जल्दी अब जल्दी से स्तार को में कनेक्शन साथ जोड़ दो जल्दी कि अधिया नेकी राम प्लान का क्रश्मा भारत के टुक्ड़े टुक्ड़े हो गए फूँ प्रेन अने वाजी है थोड़ से धुआ कर दो ताकि एंजिन ड्राइवर को कुछ दिखाई न दे भारत का इमानदर मजदूर इमानदर बिजनसमें इमानदर फॉजी और इमानदर पुलिस सब खत्म हो जाएगा कर देन क्या आते ही एंडल दबादो और पुरुना दो मैं हो किया मैं हो किया मैं हो किया मैं हो किया कर दो किया मैं हो कर देना आता पूले शेनिया शुट श्रीयका वै बदी रामा मुबारक हो कर दो मुबार कर दो इन रस्मों को, इन कस्मों को, इन रिष्टे नातों को, मैं ना भूलूंगा, मैं ना भूलूंगा